नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? और बहुत बहुत स्वागत है आपका Study shala 2.0 में। और उम्मीद करता हूँ आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी और आप लोग काफ़ी अच्छे से मन लगा के पढ़ रहे होंगे बगैर इसकी चिंता किए हुए, क्योंकि वैकेंसी आज नहीं तो कल आनी ही है। तो इसी में को ध्यान में रखते हुए जीएस की क्लासेस तो अभी आ, उतनी रेगुलर हो नहीं पा रही है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपके लिए एक टेस्ट कंडक्ट कराया जाए जिससे आपको ये फ़ायदा हो सके कि आप अगर कहीं से जीएस पढ़ रहे हैं तो आपके टेस्ट हो सके कि आपकी जो तैयारी है जीएस की, एनवायरनमेंट के, हिस्ट्री की, वो सब कैसे चल रही है। तो चलिए समय को ना गंवाते हुए बेक एक करके हम सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे यहाँ पे, और आप अपने मार्क्स ज़रूर बताइएगा कि आप कितने सारे नंबर पा रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। टोटल हम 25 क्वेश्चंस यहाँ पर लेने वाले हैं और आपको ये सारे क्वेश्चंस के आंसर अपने कमेंट सेक्शन में बताते रहिएगा। और चलिए शुरू करते हैं टाइम को बिना गंवाए हुए। चलिए पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, तो देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है दोस्तों? भारतीय संविधान जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, आप इसको संविधान सभा ने जो है लिखा था और इसको बनाने में दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लग गए थे और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये बन के तैयार हुआ था। ठीक है दोस्तों, इसी 26 नवंबर को हम क्या मनाते हैं? संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, और आप ध्यान से सुनिएगा, हम एक ही क्वेश्चंस में बहुत सारी चीज़ें को आ, आ, मतलब हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे तो आपका काफ़ी सारा रिवीजन होता जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लगे थे टोटल। कितने सेशन हुए थे? बारह सेशन हुए थे टोटल संविधान सभा के। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में बनके तैयार हुआ था। संविधान दिवस इसको मनाते हैं। और इसकी जो अध्यक्षता है संविधान सभा की किसने की थी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। तो यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख रहे हैं राजेंद्र प्रसाद, तो इसकी जो अध्यक्षता है संविधान सभा की डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। ये पहले अध्यक्ष ने थे। पहले अध्यक्ष कौन थे? पहले थे आपके डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक है, तो आपको यहाँ ध्यान देना है, पहले अध्यक्ष जो थे संविधान सभा के वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, जिन्हें पहली जो इसकी मीटिंग हुई थी, पहली मीटिंग कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। ठीक है, तो पहली मीटिंग में इनको चुना गया था। तो अब यहाँ पे बताना आपको भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है, तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा डॉक्टर अंबेडकर को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये प्रारूप समिति यानी कि जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके अध्यक्ष थे, और ड्राफ्टिंग कमेटी में टोटल कितने मेंबर्स थे? टोटल जो है ड्राफ्टिंग कमेटी में सात मेंबर्स थे। अगर हम डॉक्टर अंबेडकर को यहाँ पे ऐड करते हैं तो सात थे, अदरवाइज छः मेंबर थे। ठीक है दोस्तों, और यही सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी थी जिसने पूरा संविधान को ड्राफ्ट किया था, उसका एक मॉडल बनाया था, उसको इधर उधर से हर जगह से स्टडी करके आप कॉपी भी कह सकते हैं, कुछ कुछ प्रोविजंस हमने कॉपी भी किए थे, तो वो सबसे ये है इसमें इनकी मुख्य भूमिका थी। तो भारतीय संविधान का इनको मॉडर्न मनु भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, मॉडर्न मनु भी कहते हैं इनको। दूसरे थे जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने क्या इन्होंने क्या दिया था? इन्होंने जो प्रस्तावना है, जो उद्देशिका जिसको बोलते हैं, उद्देशिका इन्होंने दी थी। उद्देशिका इन्होंने कब वो किया था? तेरह दिसंबर को देश का किया था। सरदार पटेल जो थे हमारे भारत के पहले होम मिनिस्टर थे और इन्हें भी भारतीय सिविल सेवा का ऑल इंडिया जो सिविल सर्विसेज है उसका जनक बोला जाता है। तो मैंने आपसे पूछा था कि भारतीय सिविल सेवा का जनक किसे बोलते हैं, इंडियन सिविल सर्विसेज का फादर किसे बोलते हैं, तो वो लॉर्ड कॉर्नवालिस को बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, लेकिन अगर हम बात करें ऑल इंडिया सर्विसेज की तो वो सरदार पटेल थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। संवैधानिक उपचार यानी कि जो रिट पिटीशन है, जब आपको जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, जितने भी आपके पास फंडामेंटल राइट्स हैं, छह प्रकार के फंडामेंटल राइट्स मैंने आपको बताया था, छह प्रकार के अधिकार दिए गए, मौलिक अधिकार। आपको मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए थे? यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, उसको हम बिल ऑफ राइट्स बोलते थे। ठीक है दोस्तों, तो यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन छह प्रकार के हैं, ओरिजिनली सात थे, लेकिन उसके बाद एक जो है राइट टू प्रॉपर्टी है, राइट टू प्रॉपर्टी उसको जो है संपत्ति का अधिकार, उसको हटा के किस में डाल दिया गया? तीन सौ ए में डाल दिया गया। कौन से? चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो अब यहाँ पे देखना आपको कि छह राइट्स में अगर आपको वायलेशन होता है, कोई उसका गलत इस्तेमाल करता है या उसको अगेंस्ट जाता है, तो आप किसके पास जा सकते हैं? आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। आर्टिकल नंबर 32, बल्कि ये आपका संवैधानिक अधिकार है, आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, आपका फंडामेंटल राइट्स है, आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट आपको मना नहीं करेगा। उच्च न्यायालय में आप किस आर्टिकल के तहत जाएंगे? आर्टिकल 226 के तहत, लेकिन ये आपका संवैधानिक अधिकार नहीं है, ये आपका एक लीगल राइट है कि इसमें आप जो है मौलिक अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता, तो आप इसमें अगर जाते हैं तो उच्च न्यायालय हो सकता मना भी कर दे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के तहत, 32 के तहत मना नहीं करेगा। तो ये दोनों के पास ही है, तो ऑप्शन कौन सा आपका सही हो जाएगा? सी। संसद कुछ नहीं कर सकती इस मामले में। ठीक है, चलिए, प्लासी का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? प्लासी एक बहुत ही फेमस युद्ध था, इसलिए फेमस था क्योंकि अंग्रेजों ने पहली बार डायरेक्ट एक बहुत बड़े जो हमारा बंगाल डिवीजन था उसको हराया था। और उस समय जो आ, हमारे जो नवाब थे बंगाल के, वो नवाब सिराजुद्दौला थे, सीधे दोस्तों। और जो ब्रिटिश की सेना थी उसका नेतृत्व लॉर्ड क्लाइव कर रहे थे। ठीक है, लॉर्ड क्लाइव के नेतृत्व था और सिराजुद्दौला, ये दोनों लड़ रहे थे। इनका जो सिपाही, इनका जो सेनापति था मीर जाफर था, उसने बेसिकली एक तरह से लड़ने से मना कर दिया था। इन क्या था उसके बीच में डील हो गई थी लॉर्ड क्लाइव में और इन्होंने इनके बीच में मीर जाफर के बीच कि आपका जो नवाब है सिराजुद्दौला, उसके बाद हम बना देंगे आप ही को नवाब, ठीक है, तो आप हमारी मदद करिए। बेसिकली दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें तो जो भारत गुलाम बना था तो वो अंग्रेजों की काबिलियत की वजह से नहीं, हमारी जो आपस में फूट थे, हमारे आपस में नहीं बनते थे, एक रिश्तेदार या भाई जो भी थे, भाई चाचा मामा ताऊ जो भी थे, घर के लोग ही थे एक तरह से, जो बेसिकली जाके अंग्रेज़ों से मिल के वहाँ पे उनको अपनी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देते थे और जो युद्ध होता था वो एक तरफा हो जाता था। तो भारत में जो ये कॉन्क्वेस्ट हुआ था, भारत पे जो कब्जा हुआ था ब्रिटिशर्स का, वो ब्रिटिशर्स की कामयाबी से ज़्यादा हमारी नाकामयाबी थी। हमारे जो आपस में जो एक तरह से कहते हैं ना कूटनीति खेल के इसको मार दो उसको, तो ये सबसे ज़्यादा हुआ था। तो पहला जो प्लासी का युद्ध हुआ था वो कहाँ हुआ था?
सत्रह सौ सत्तावन बंगाल में हुआ था, ठीक है दोस्तों। किसके बीच में हुआ था? सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव के बीच में। सत्रह सौ इकसठ में अगर आपको याद हो तीसरा युद्ध हुआ था पानीपत का, ठीक है, पानीपत का तीसरा युद्ध, ठीक है। सत्रह सौ चौंसठ में आपका बक्सर का युद्ध हुआ था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था, बक्सर का युद्ध हुआ था। और पंद्रह सौ छब्बीस में जो था ये पहला पानीपत का युद्ध था, ठीक है। पानीपत में टोटल तीन युद्ध हुए थे, एक पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था और एक जो है आपका पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था और एक सत्रह सौ इकसठ में। ये तीनों युद्ध बहुत ही इंपॉर्टेंट है पानीपत के। इसके बाद चौंसठ में आपका बक्सर का युद्ध हुआ था, सत्तावन में आपके प्लासी और छब्बीस में आपको मैंने बता दिया पानीपत। अच्छा, ये किसके बीच में हुआ था? तो अहमद शाह अब्दाली और सदाशिव राव, यानी कि मराठा और जो अहमद शाह अब्दाली था, यानी कि जो अफगानी वॉरियर थे, उनके बीच में हुआ था, ठीक है दोस्तों। तो इसमें हार गए थे, बहुत बुरी तरह मराठा हार गए थे और यहाँ पे सिराजुद्दौला हार गए थे, ठीक है। हाँ, पंद्रह छब्बीस का जो हुआ था, जो पानीपत का पहला युद्ध था वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। छप्पन वाला जो युद्ध हुआ था वो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। तो बेसिकली आपको ये सारी चीज़ें जो है रिवाइज कर लेनी चाहिए, ठीक है। जब हम जीएस की क्लासेस में जब क्लास लेंगे, मैं अभी तो टाइम की थोड़ी सी दिक्कत है इसलिए क्लास नहीं ले पा रहा हूँ। जिस दिन जीएस की क्लास लूँगा उसमें जब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी ये सारा सब्जेक्ट हम जब पढ़ेंगे तब मैं एक एक करके यहाँ पे सारी चीज़ें डिस्कस करूँगा, सारे बैटल्स डिस्कस करूँगा, सारे इंपॉर्टेंट बैटल्स के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्लास की तरफ, अगले सॉरी अगले स्लाइड में बढ़ते हैं। हॉर्मुज जल संधि, एक सेकेंड, हॉर्मुज जल संधि किन सागरों को अलग करती है दोस्तों? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज ये बेसिकली जो आपका सेंट्रल ईस्ट एशिया है और साउथ एशिया, मतलब सेंट्रल ईस्ट एशिया पाकिस्तान के बगल में जो आपका ईरान है वहाँ पे है ये हॉर्मुज जल संधि। और ये किसको अलग करती है? ये ईरान की खाड़ी यानी पर्शियन गल्फ और ओमान की खाड़ी, ये दोनों को अलग करती है, ठीक है दोस्तों। तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज जो है इन दोनों को अलग करती है। जावा और सुमात्रा बिल्कुल ये दोनों द्वीप है, लेकिन इनको कौन सी स्टेट अलग करती है? इन्हों इनको सुंडा स्टेट अलग करती है, सुंडा जल संधि, ठीक है। और लाल सागर और एडन की खाड़ी को गल्फ ऑफ कौन सी? बाबल मांडेब, बाब अल मांडेब बोलते हैं इसको दोस्तों, ठीक है। बाबल मांडेब है जो लाल सागर और एडन की खाड़ी को अलग करता है, और बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर कौन अलग करता है? पाक की खाड़ी, पाक की स्ट्रेट यानी कि पाक जल संधि बोल सकते हैं आप इसको, ठीक है। पाक जल संधि, पाक से यहाँ पाकिस्तान मत समझिएगा बिल्कुल, ठीक है। चलिए ये आपने देख लिया क्वेश्चन नंबर फोर। जल्दी जल्दी बढ़ते हैं पांचवें की तरफ। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत किस सूची के अंतर्गत निहित जानवरों को मारा जा सकता है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा पांचवा। पांचवी सूची के अंतर्गत जो है जो जानवर होते हैं उनको वर्मिन डिक्लेयर किया जाता है, वर्मिन टर्म यूज करते हैं जिन जानवरों को मारा जा सकता है। हाँ, इनको डिक्लेयर कौन कर सकता है? इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ही कर सकती है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ कंफ्यूजन मत रखिएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट ही किसी जानवर को वर्मिन डिक्लेयर कर सकती है। और ये किसकी रिक्वेस्ट पे? स्टेट गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट पे। स्टेट गवर्नमेंट मान लीजिए कि अभी मान लीजिए यूपी में नीलगाय ने बहुत आतंक मचा दिया, सपोज करिए कि नीलगाय बहुत ज़्यादा लोगों की फसलों को ख़त्म कर रही है, लोगों की डेथ हो रही है, एक्सीडेंट कर रही है रोडों पे, तो स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा और बोलेगा कि आप नीलगाय को यानी कि ब्लू काउ को जो है वर्मिन डिक्लेयर कर दीजिए ताकि हम इसे मार सके, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान कर रही है, ठीक है। तो जब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है एक बॉडी होती है national board of wild life, ये बॉडी जो है बेसिकली ये सारी चीज़ें देखती है। तो ये बॉडी बताएगी कि आप इसको जो है वर्मिन कैटेगरी में डाल सकते हैं, तब इसके बाद आप इसको मार सकते हैं। तो जो पांचवी कैटेगरी है वो पांचवी अनुसूची है उसमें वर्मिन डिक्लेयर किया जाता है। कौन डिक्लेयर करता है? Central government. चलिए, किस कांग्रेस अधिवेशन में गरम दल एवं नरम दल अलग हुए थे? दोस्तों 1905 में आपको याद होगा बंगाल विभाजन हुआ था, बंगाल विभाजन, ठीक है। उसके बाद जो एक आंदोलन हुआ था जिसको हम स्वदेशी आंदोलन बोलते हैं, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन। इस आंदोलन को देखिए तकरार क्यों हुई थी, गरम दल और नरम दल अलग क्यों हुए थे? पहली बात तो दोनों की पॉलिसीज अलग अलग थी, दोनों का तरीका अलग अलग था अपना प्रोटेस्ट करने का, धरना वरना करने का। तो एक तो बोन ऑफ कंटेंशन था ही दोनों के बीच में। दूसरी बात ये थी कि जब उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन की बात की, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन शुरू किया था, और जब उसके उसके बाद में स्वदेशी आंदोलन चलाया गया तो इस आंदोलन को बेसिकली नरम दल क्या चाहते थे कि बंगाल तक ही सीमित रहे, इसके आसपास के एरिया में, लेकिन गरम दल वाले चाहते थे कि ये पूरे भारत में फैले। तो इसी सब बीच में जो है ये हुआ। इसके बाद 1906 का अधिवेशन हुआ। 1906 में एक अधिवेशन हुआ था जिसकी अध्यक्षता आपके दादा भाई नौरोजी ने की थी। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India भी कहते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो है इसमें अध्यक्षता में जो है स्वदेशी बायकॉट, एजुकेशन, इन सब पे मुद्दे और जो सेल्फ गवर्नमेंट वाला स्वराज वाले जो है, ठीक है, सेल्फ गवर्नमेंट, सेल्फ गवर्नमेंट की बात की गई। पहली बार सेल्फ गवर्नमेंट की बात की गई थी वो 1906 के कांग्रेस अधिवेशन में की गई थी, जब उस समय अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी। तो 1907 6 आपने देख लिया ऑप्शन में, 1907 सही ऑप्शन है। ये सूरत में हुई थी मीटिंग। एक्चुअली इसकी अध्यक्षता चाहते थे गरम दल वाले की जो है तिलक जी करें, लेकिन नरम दल वाले चाहते थे कि इसकी अध्यक्षता रासबिहारी घोष जी करें, तो बेसिकली उन्होंने ही किया और इस तरह से जो है सूरत स्प्लिट हुआ। तो सूरत स्प्लिट में जब कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? रास बिहारी घोष जी ने की थी, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए। उन अठारह सौ पचासी में कांग्रेस बनी थी, ए ओ ह्यूम ने बनाया था इसके निर्माण में। जो पहली मीटिंग हुई थी अठारह सौ पचासी में वो किसने अटेंड किया, आ, किसने जो है करवाई थी? डब्ल्यू सी बैनर्जी ने करवाई थी। टोटल बहत्तर डेलीगेट्स ने बॉम्बे में हुई थी ये मीटिंग, उसको अटेंड किया था। उन्नीस सौ सत्रह का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था और इसकी अध्यक्षता पहली बार किसी महिला ने की थी, और किसने की थी वो? एनी बेसेंट ने की थी, ठीक है। तो पहली महिला जो अध्यक्ष थी कांग्रेस की वो एनी बेसेंट थी, जिन्होंने 1917 के कांग्रेस अधिवेशन में जो कलकत्ता में हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमने देख लिया 1917, अठारह सौ पचासी, उन्नीस सौ सात और 1906। चलिए अब देखते हैं अगले स्लाइड में।
पारितंत्र जो वर्ड है वो सबसे पहले किसने दिया था? पारितंत्र जो शब्द है उसको सबसे पहले दिया था आपके एजी टांसले ने। अर्नेस्ट हैकल ने क्या दिया था? अर्नेस्ट हैकल ने इकोलॉजी वर्ड दिया था, ठीक है, यानी कि पारिस्थितिकी। और लिंडेमैन ने क्या दिया था? लिंडेमैन ने आपका टेन परसेंट रूल दिया था, ठीक है। तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सातवें का ए। चलिए आगे बढ़ते जल्दी जल्दी। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष अगर अपना त्यागपत्र देगा तो वो लोकसभा उपाध्यक्ष यानी कि डेप्यूटी स्पीकर को सौंपेगा, और राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या न्यायाधीश इन सबका इनसे कोई लेना देना नहीं है। और ये भी जब अपना त्यागपत्र देंगे तो वो किसको देंगे? वो लोकसभा अध्यक्ष को देंगे। तो ये दोनों म्यूचुअल होते हैं, अपना त्यागपत्र आपस में ही ले दे लेते हैं, ठीक है। चलिए, इनमें से कौन सी नदी गंगा नदी के दाएं तरफ की सहायक नदी है? जब गंगा यहाँ से निकलती है और ऐसे ऐसे करके चलती है तो जो इस साइड पड़ेगा, देखिए जब आप गंगा का जो फ्लो होता है उस तरफ मुंह करके खड़े होंगे तो जो ये आपका बाएं साइड पड़ेगा और ये आपका दाएं साइड पड़ेगा। तो जो नदियां इधर से आके मिलती हैं ऐसे करके यहाँ से, तो ये उनको दाएं साइड की सहायक नदी कहते हैं। जो इधर से आके मिलती हैं उनको बाएं साइड बोला जाएगा। तो आपको यहाँ से बताना है कि कौन सी नदी जो है दाएं साइड की दाएं साइड की सहायक नदी है, ठीक है। गोमती बाएं साइड के दोस्तों इधर से आके मिलती हैं, सरयू भी बाएं साइड की है, इधर से यमुना ये दाएं साइड की है, यहाँ से आके प्रयागराज में मिलती है, रामगंगा जो है यहाँ पे ऊपर मिलती है, ये भी बाएं साइड की। तो आपका ऑप्शन सही क्या हो जाएगा? यमुना, ये दाएं साइड की सहायक नदी है। जोजिला दर्रा किस राज्य में है? दोस्तों आप देखिए जोजिला बेसिकली वैसे तो लद्दाख में है, लेकिन अब जम्मू कश्मीर यहाँ पे अगर ऑप्शन में है तो आप जम्मू कश्मीर मार दीजिएगा, अगर लद्दाख ऑप्शन में हो तो आपको लद्दाख यूनियन टेरिटरी मारना है, ठीक है दोस्तों। तो लद्दाख में है ये, ये किसको जोड़ता है? ये कश्मीर घाटी को, कश्मीर घाटी को किससे जोड़ता है? द्रास से जोड़ता है, ठीक है। ये दोनों जो है कश्मीर घाटी को द्रास से जोड़ता है, और ये जो है ये जो बृहद हिमालय है उसमें स्थित है और यहाँ पे जम्मू कश्मीर में है। अगर लद्दाख ऑप्शन में होगा तो आपको लद्दाख टिक करना है, ठीक है। भारतीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय कांग्रेस की पहली महिला पहली महिला अध्यक्ष पूछा है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष नहीं पूछा मैंने, पहली महिला अध्यक्ष तो कौन थी वो? एनी बेसेंट थी, ठीक है। 1917 के अधिवेशन में जो कलकत्ता में हुआ था उसमें जो है इन्होंने उसकी अध्यक्षता की थी। मैडम कामा को बोलते हैं मदर ऑफ इंडियन रेवोल्यूशन, ठीक है। मदर ऑफ मतलब भारतीय क्रांति की माँ कहते हैं मदर ऑफ। ये क्या थी? ये सेक्रेटरी थी दोस्तों, ये सेक्रेटरी थी किसकी? दादा भाई नौरोजी की, ठीक है। दादा भाई नौरोजी की ये सेक्रेटरी थी मैडम कामा। और सरोजिनी नायडू को आप जानते हैं ये पहली महिला अध्यक्ष है, लेकिन कौन सी? पहली भारतीय महिला अध्यक्ष है।
और इनके बारे में एक बात और बता दूं, ये यूपी की पहली राज्यपाल भी हैं, ठीक है। कादम्बनी गांगुली वो पहली महिला जिन्होंने 1890 में कांग्रेस के अधिवेशन में कांग्रेस में अपनी स्पीच दी थी अधिवेशन में, ठीक है। तो ये पहली बेसिकली कलकत्ता यूनिवर्सिटी की पहली महिला ग्रेजुएट है जिन्होंने 1890 में कांग्रेस का जब अधिवेशन हुआ था उसमें इन्होंने स्पीच दी थी, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते फटाफट। इन घटनाओं को बढ़ते क्रम में लगाइए, जो पहले हुई है उसके बाद जो बाद में हुई है वो सबको आपको इसको क्रम में लगाना है। आपके यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए, तो चलिए देखते हैं। आर्म्स एक्ट बेसिकली दोस्तों अठारह सौ अठहत्तर में आया था, उस समय कौन सा गवर्नर था? लॉर्ड लिटन थे, ठीक है। बंगाल विभाजन 1905 में आया था, उस समय कौन थे गवर्नर? लॉर्ड कर्जन थे। दिल्ली दरबार 1877 में हुआ था पहला, और उस समय तो कौन थे? लॉर्ड लिटन। और कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी, और कौन थे? लॉर्ड डफरिन। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बताना है <clears throat> सॉरी कि कौन सा क्रम पहले आएगा। तो अगर आप देखेंगे सबसे पहले आपका आएगा सी, फिर आपका आएगा ए, फिर आपका आएगा डी, फिर B, C A D B, यानी कि आपका ऑप्शन दो सही जाता है। अब यहाँ पे देखिए बंगाल विभाजन के बाद एक दिल्ली दरबार और हुआ था, उसके पहले भी दिल्ली दरबार टोटल तीन हुए थे, ठीक है दोस्तों। एक आपका अठारह सौ सतहत्तर में हुआ था जिसकी बहुत आलोचना हुई थी, क्योंकि उस समय साउथ इंडिया, सेंट्रल इंडिया ये सब में बहुत ही बड़ी भुखमरी फैली हुई थी और दिल्ली दरबार बहुत ही लैविश हुआ था, बहुत ही ज़्यादा उसमें लग्जूरियस चीज़ें इस्तेमाल हुई थी, जबकि उसमें भारत जो है भुखमरी से जूझ रहा था, बहुत सारे पैसे खर्च किए गए थे। 1903 में दूसरा दिल्ली दरबार हुआ था, पहला अठारह सौ सतहत्तर में हुआ था, और आखिरी जो था तीसरा दिल्ली दरबार वो हुआ था आपका 1911 में। तो टोटल तीन दिल्ली दरबार हुए थे, 77 में, 1903 में और 1911 में। तो ये जो दो दिल्ली दरबार आप देख रहे हैं, इसके में जो पहला वाला आप अठारह सौ सतहत्तर वाला देख रहे हैं, इसमें तो भुखमरी की वजह से काफ़ी विरोध हुआ था, क्योंकि दोस्तों बहुत लोग मर रहे थे और इधर सरकार जो है पैसे कहाँ खर्च कर रही थी अपने अय्याशी पे, और बहुत ज़्यादा खर्चा वर्चा कर रही थी, तो इस तरह से ये गड़बड़ था। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, बारह हो गया यहाँ पे। दस डिग्री चैनल किस किस द्वीप को अलग करता है? दस डिग्री चैनल दोस्तों बेसिकली चैनल क्या होता है, एक वाटर बॉडी होती है, एक जल निकाय होता है ओपन, जो दो वाटर बॉडीज़ को या दो द्वीपों को अलग करता है। तो ये बेसिकली चैनल क्या है, ये पानी वाटर बॉडी है, जल निकाय है, जो द्वीप या महाद्वीप या आ, सागर किसी को भी अलग कर सकते हैं। तो दस डिग्री चैनल बेसिकली किसको अलग करता है, अंडमान निकोबार को, ठीक है दोस्तों। लक्षद्वीप और मिनिकॉय को कौन अलग करता है? लक्षद्वीप और मिनिकॉय को आपका नाइन डिग्री चैनल करता है। मिनिकॉय और मालदीव्स को एट डिग्री चैनल करता है, और सुमात्रा और निकोबार को जो है वो ग्रेट चैनल करता है। तो यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि कौन कौन सा चैनल किस किस द्वीप महाद्वीप को अलग करता है। अगर मैं यहाँ पे एक मैप बनाऊँ आपको, तो ये अगर थोड़ा सा मैप को तो ध्यान मत दीजिए ज़्यादा, इतना अच्छा नहीं है कुछ मैपिंग मेरा। ये आपका इंडिया है, हमारा प्यारा भारत। यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह वगैरह है। यहाँ पे आपका लक्षद्वीप है, यहाँ पे मान लीजिए थोड़ा सा, और इसके थोड़ा सा ही नीचे यहाँ पे आपका मालदीव्स है, और यहाँ पे जावा सुमात्रा ऐसे ही है, ठीक है। तो इन दो जावा सुमात्रा और इनको जो अलग करते हैं वो आपका ग्रेट चैनल मैंने बता दिया। अंडमान और निकोबार को जो यहाँ अलग करते हैं वो आपको मैंने बताया nine degree channel, ten degree channel sorry. और यहाँ पे लक्षद्वीप और मिनिकॉय को अलग करते हैं वो एट डिग्री चैनल है और नाइन डिग्री चैनल है, लक्षद्वीप और मिनिकॉय और इसको मालदीव्स को, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ बताने लायक था नहीं, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा। मैप आप एक बार देख लेंगे तो आपको चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है दोस्तों। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड गिबी यानी भारतीय तिलोर भी इसको बोलते हैं, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है और ये डब्ल्यू पी यानी कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के किस सूची में स्थित है, ठीक है। तो ये दोस्तों बेसिकली एक बहुत ही ज़्यादा ये इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड, बहुत ही ज़्यादा तक संकटग्रस्त है ये, और इसको जो है पहली सबसे जो हाईएस्ट लेवल की सिक्योरिटी दी जाती है वो दी जाती है, और ये डब्ल्यू पी ए की पहली जो स्टेट सूची है उसमें स्थित है। और गिबी सी एम एस जो हुआ था माइग्रेटरी बर्ड स्पीसीज, जिसको बॉन कन्वेंशन भी बोलते हैं, सी एम एस का जो कॉप थर्टीन हुआ था इंडिया में हुआ था गांधीनगर में, और ये हुआ था 2020 में। तो इसका जो मैस्कॉट था वो गिबी था, और गिबी जो राजस्थान का स्टेट एनिमल भी है, ठीक है, स्टेट बर्ड है, सॉरी स्टेट बर्ड भी है, कहाँ का, राजस्थान का। तो बहुत इंपॉर्टेंट पक्षी है जो काफ़ी संकटग्रस्त है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए। इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ए, ठीक है। उत्सर्जन गैप रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है दोस्तों? उत्सर्जन गैप रिपोर्ट आपका यूएनईपी पब्लिश करता है। इसके साथ ही ये एडॉप्टेशन गैप रिपोर्ट भी पब्लिश करता है, एडॉप्टेशन गैप रिपोर्ट, और वर्ल्ड इन्वायरमेंट आउटलुक भी पब्लिश करता है, वर्ल्ड इन्वायरमेंट आउटलुक ये पब्लिश करता है। यूएनईपी का हेडक्वार्टर कहाँ दोस्तों आपको बताना है, ये वैसे तो नैरोबी में बता देता हूँ मैं। और आईयूसीएन आपको बता चुका हूँ, संकटग्रस्त जो जानवर है, पेड़ पौधे हैं, उनकी लिस्ट तैयार करता है। W M O basically world meteorological organisation है जो मौसम विभाग वगैरह पे ऊपर काम करता है। डब्ल्यू एच ओ बहुत ज़्यादा फेमस बॉडी है, ठीक है। सत्तानवे संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इनमें से क्या जोड़ा गया है? इस सत्तानवे संविधान संशोधन अधिनियम जो 2011 में था, बेसिकली कोऑपरेटिव सोसाइटी इन सबसे रिलेटेड था, तो ये तीनों ही ऑप्शन इसके सही है। उन्नीस ए सी आपका मौलिक अधिकार में आता है, ये आपका डी पी एस पी यानी नीति निर्देशक तत्व, और ये आपके भाग को ऐड किया गया था। ये सारे ही जो थे वो सत्तानवे संशोधन अधिनियम 2011 में ऐड किए गए थे। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी।
अभी हाल ही में एक सहकार मंत्रालय यानी कि पहला जो मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव्स है उसको स्टैब्लिश किया गया है, उसके पहले कैबिनेट मिनिस्टर कौन है? तो अमित शाह जी हैं उसके पहले कैबिनेट मिनिस्टर। नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और Nitin Gadkari minister of road transport and highways हैं, ठीक है। सुषमा स्वराज जी फॉरेन मिनिस्टर थी पहले, लेकिन उनकी डेथ हो चुकी है, तो ये यहाँ पे ऑप्शन से गलत हो जाते हैं। तो ऑप्शन सही ऑप्शन क्या पहुँचेगा? अमित शाह जी हैं, ये सहकार मंत्रालय के पहले कैबिनेट मंत्री हैं, ठीक है। <clears throat> अच्छा, ये जो भी क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, अगर आपको पसंद आ रहा हो जीएस का टेस्ट तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं आज कल जीएस की क्लासेस ले नहीं पा रहा हूँ, जो भी इन्वायरमेंट वगैरह की है, कुछ समस्याएं हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हो टाइम मैनेजमेंट वगैरह की, बट आप कुछ दिनों बाद मैं अच्छे से सारी क्लासेस कंडक्ट कराऊंगा। इसलिए मैंने सोचा कि टेस्ट वगैरह लेके ये चेक कर लिया जाए कि अगर आप पढ़ाई वढ़ाई कर रहे हैं, कहीं से भी आप जीएस या इन्वायरमेंट वगैरह पढ़ रहे हैं तो आपकी तैयारी कैसी चल रही है, आप उसको ज़रूर चेक करिएगा और अच्छे से स्कोर करिएगा। मेन आपका जो फोकस होना चाहिए वो सिलेक्शन होना चाहिए। हम ये नहीं चाहते कि आप आपको जहाँ से अच्छा लगे आप वहाँ से पढ़िए, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो होती है आपका सिलेक्शन। हमारी दुआ, हमारा जो है जितना भी हम हमसे बन पाता है हम उतना सपोर्ट आपको करेंगे ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। बस यही सबसे जो प्राइम फोकस हमारा रहेगा वही रहेगा। चलिए अट्ठारह नंबर क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। आईएनए दोस्तों इंडियन नेशनल आर्मी यानी आज़ाद हिंद फौज को बोलते हैं, इसकी स्थापना किसने की थी? दोस्तों आप आप में से बहुत लोग सोचते होंगे कि इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। जी नहीं दोस्तों, ये गलत जवाब है। इसकी स्थापना मोहन सिंह जी ने की थी। ये ब्रिटिश आर्मी में एक सूबेदार थे, अच्छी पोस्ट पे थे। इसके बाद इन्होंने वहाँ से गए ये जापान। तो जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे, जो वर्ल्ड वॉर जो वन हुई थी उसके बाद जो जो प्रिजनर्स थे, जैसे हर युद्ध के बाद जो लोग सरेंडर करते हैं या कुछ लोगों को बंदी बना लिया जाता है, तो वो प्रिजनर्स ऑफ वॉर कहलाते हैं, पीओडब्ल्यू बोलते हैं उनको। तो उन्हीं को संगठित करके इन्होंने आईएनए की स्थापना की थी 1942 में। सुभाष चंद्र बोस जी ने आईएनए को नया जीवन दान दिया। उन्नीस सौ तिरालीस में उन्होंने इसकी स्थापना उसमें सॉरी इसमें ज्वाइन किया था। रास बिहारी घोष, मैंने आपको बताया था कि जो सूरत स्प्लिट हुआ था उसकी अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने की थी। नेहरू जी ने जो है उन्नीस सौ उनतीस का जो सबसे इंपॉर्टेंट कांग्रेस का सेशन था लाहौर सेशन, उसकी अध्यक्षता की थी। चलिए, अभी हाल ही में शिगेला से केरल में बहुत लोग बीमार हुए दोस्तों। शिगेला एक बैक्टीरिया है, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका बैक्टीरिया सही हो जाता है। शिगेला एक बैक्टीरिया है, शिगेला से बहुत लोग बीमार हुए हैं बेसिकली। और ऐसा नहीं है कोई नया बैक्टीरिया है, बहुत पहले भी शिगेला आउटब्रेक हो चुका है, लेकिन अभी केरल में हाल ही में फिर से शिगेला आउटब्रेक हुआ है। कुछ लोगों ने एक डिश होती है, काफ़ी सारे लोगों ने आप में से खाया भी होगा, शवरमा बोलते हैं। तो वो चिकन बेसिकली जिस चिकन से वो बनाया गया था शवरमा, वो चिकन जो है शिगेला वायरस जो था उसमें था और वही लोगों ने खा लिया, तो एक बच्ची की डेथ भी हो गई। और शिगेला बहुत ही गंभीर समस्या दोस्तों, जैसे हमने देखा डायरिया से बहुत बच्चे मरते हैं, ठीक है, डायरिया, तो डायरिया बेसिकली रोटा वायरस से होता है, ठीक है, रोटा वायरस। तो जो ये ये मेजर कॉज है बच्चों में डेथ का डायरिया, लेकिन जो सेकंड मेजर कॉज है, जो सबसे बड़ी कारण है बच्चों में डायरिया होने के, वो शिगेला वायरस है, ठीक है। तो इससे एक बच्ची की डेथ भी हो गई है और करीब करीब अट्ठावन से साठ लोग जो है बीमार भी हुए हैं। तो शिगेला एक बैक्टीरिया है, ठीक है। चलिए, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है दोस्तों? भारत की रैंक जो इस बार के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में वो डेढ़ सौवीं है, टोटल एक सौ अस्सी कंट्री थे। और दोस्तों आ, मेरा यहाँ पे पर्सनली सोचना है कि भारत की रैंक इतनी ख़राब नहीं होनी चाहिए, क्योंकि भारत से भी गंभीर समस्याएँ हैं और भी देशों में प्रेस फ्रीडम को लेकर। जैसे आपका टर्की है, बहुत सारे वहाँ पे जो आ, वो हैं जर्नलिस्ट हैं, उनके ऊपर हमले हुए हैं। और इसमें सो जो है कई और ऐसे स्टेट है जिनके ऊपर गंभीर आरोप है कि उन्होंने जर्नलिज्म को प्रमोट नहीं किया है, लेकिन तब भी उनकी रैंकिंग भारत से ऊपर है। मुझे समझ नहीं आता कि क्या इसका क्राइटेरिया है। और इसको एक एनजीओ है, ग्लोबल एनजीओ है, रिपोर्टर्स सैन फ्रंटियर्स, इसको रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स भी बोलते हैं, तो यही जो है इसको जारी करती है। और इस साल की भारत की रैंकिंग डेढ़ सौ है, एक सौ अस्सी टोटल कंट्रीज़ थे। सबसे लास्ट में आपका नॉर्थ कोरिया है। और हाँ, इसमें एक इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। लास्ट में इसका मैं बताऊंगा आंसर कि हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है। चलिए, भारत और यहाँ पे डैश दिया है, आपको बताना कौन सी कंट्री है जिन्होंने हाल ही में green strategic partnership, green strategic partnership का मतलब दोस्तों होता है कि जो भी ग्रीन एनर्जी है, यानी कि जो भी सोलर एनर्जी है या जिस भी एनर्जी को प्रोड्यूस करने में एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं होता, या जिस एनर्जी को दोबारा बनाया भी जा सकता है, रिन्यूएबल भी है, ये सब टाइप के जो फैक्टर्स इनको ध्यान में रख के जो एनर्जी को बना बोला जाता है वो ग्रीन एनर्जी बोली जाती है। और इसी टेक्नोलॉजी को प्रमोट करने के लिए, इस एनर्जी को फ्यूचर में लार्ज स्केल पे इन्वेस्टमेंट के लिए भारत ने और डेनमार्क डेनमार्क ने यहाँ पे पार्टनरशिप की है। तो डेनमार्क यहाँ पे इसका सही ऑप्शन है। और डेनमार्क एक नॉर्डिक कंट्री है। नॉर्डिक कंट्री में आपका पांच कंट्रीज आते हैं, चार जो यहाँ पे आप देख रहे हैं वो तो है ही, और स्वीडन और इसमें आता है, ठीक है। तो ये पांच कंट्रीज आपके नॉर्डिक कंट्रीज में आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, आप अभी हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है वो नॉर्डिक देशों के विजिट पे गए थे और वहाँ पे काफ़ी सारे समझौते हुए हैं, क्योंकि जो नॉर्डिक कंट्रीज़ है वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में टॉप में रहती हैं, टॉप टेन में ऑलमोस्ट हमेशा ही ये सारी कंट्री रहती हैं। तो जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है वो वहाँ पे विजिट पे गए तो काफ़ी सारे स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप उन्होंने साइन किए थे। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट थी, जो आपको जो है इससे रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं, जो पॉइंट्स हैं, अगर आप न्यूज़पेपर वगैरह में पढ़ें तो वहाँ पे आप देखना चाहिए। चलिए, बीसीजी एक वैक्सीन होती है, सभी को बचपन में लगती है लगभग। बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन बोलते हैं इसको। दो साइंटिस्ट थे, कैलमेट और ग्यूरिन, जिन्होंने इसकी खोज की थी और इसको 1921 में पहला ह्यूमन ट्रायल किया गया था। तो इसको भी दोस्तों 100 साल पूरे हो गए हैं इस वैक्सीन को आए हुए। भारत में ये वैक्सीन 1948 में आई थी पहली बार और ये किसके लिए आती है? टीबी के लिए बेसिकली आती है। टीबी एक बहुत ही मेजर का कॉज है, पर ईयर बहुत सारे लोग टीबी से मर जाते हैं। और टीबी के लिए भारत ने डॉट्स प्रोग्राम शुरू किया था जो डब्ल्यू एच ओ से इंस्पायर्ड था और भारत में national TB control programme launch किया था उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। तो इस तरह से जो है टीबी से जो जुड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। कलबेलिया नृत्य को किस राज्य से संबंधित है? कलबेलिया नृत्य जो आपका एक इसको एक तरह से स्नेक चार्मर यानी जो बांस बीन बजाते हैं उनका डांस भी बोलते हैं, तो ये राजस्थान से संबंधित है। दोस्तों यहाँ पूछने का मेरा यहाँ पे तात्पर्य कुछ और भी था। इसको जो ये एक तरह से जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, इंटेंजिबल साइट्स, इंटेंजिबल मतलब वो होता है जो जिसको आप छू नहीं सकते, जो नॉलेज या कोई आर्ट फॉर्म किसी से रिलेटेड होती है, तो उस इंटेंजिबल साइट्स में इसको गिना जाता है। और ये बेसिकली भारत में अभी चौदह इंटेंजिबल साइट्स, अभी हाल ही में चौदहवीं जो ऐड हुआ है वो दुर्गा पूजा को ऐड किया गया है। इसीलिए क्वेश्चन मेरा पूछने का बेसिकली मतलब यही था कि आपको ये जानकारी देना। चौदहवीं जो इंटेंजिबल वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो दुर्गा पूजा है, जिसको भी हाल ही में ऐड किया गया है। अगर आपको याद हो तो तेरहवीं साइट थी वो कौन था, था कुंभ मेला था, ठीक है। तो ये कौन बताता है? ये यूनेस्को दे जारी करता है। अब आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताना है यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा एक कंप्यूटर हार्डवेयर का उदाहरण है? दोस्तों हार्ड दो टाइप के चीज़ें होती है, एक हार्डवेयर होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है। सॉफ्टवेयर होता है जिसको आप टच नहीं कर सकते, जो आपके सिस्टम में होते हैं, और हार्डवेयर होता है जिसको आप टच कर सकते हैं। आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, आपका कीपैड हो गया, आपके टच स्क्रीन हो गया, लैपटॉप हो गया, कुछ भी हो सकता है। तो ये इनको आप टच कर सकते हैं। और ये आपका इस पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, माउस। वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि इंटरनेट जिसको आप बोलते हैं, ये सॉफ्टवेयर होता है, एंटीवायरस भी सॉफ्टवेयर होता है, ईमेल भी सॉफ्टवेयर होता है। तो आपका ऑप्शन सही क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी, ये कंप्यूटर हार्डवेयर होता है, ठीक है। सबसे आखिरी क्वेश्चन है, काजीरंगा में भारत की पहली फीमेल गोल्डन टाइगर है, फिर उसका नाम क्या है? अगर आपको पता हो, काजी वन जीरो सिक्स एफ बोलते हैं उसको। तो ये भारत की पहली फीमेल गोल्डन टाइगर है। और ये काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो ये आसाम में। दोस्तों अभी हाल ही में आसाम में सातवें राष्ट्रीय उद्यान को मान्यता प्राप्त हुई है, जिसका नाम है देहिंग पटकई। टोटल सात राष्ट्रीय उद्यान है आसाम में और ये तीसरे नंबर पे आता है। अगर हम पहले पे बात करें तो सबसे पहले आपका आता है एमपी, दूसरे पे आपका आता है अंडमान निकोबार, तीसरे पे आसाम। जो राष्ट्रीय उद्यानों के मामले में अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है तो एमपी में, ठीक है। आसाम तीसरे नंबर पे आता है, यहाँ पे सात है। सातवां है कौन सा? दे, देहिंग पटकई है।
इसके अलावा और भी मानस है, काजीरंगा है, ये सारे हैं, ठीक है। कंचनजंगा एक है, मिलता जुलता नाम है, कंचनजंगा कहाँ पे है? सिक्किम में, ठीक है। चलिए, तो ये आज का आखिरी क्वेश्चन था दोस्तों। अगर आपको ये जो पूरा करंट अफेयर की सीरीज है, ये सॉरी जो आपकी जीएस की ये टेस्ट सीरीज है पहली, अगर आपको पसंद आई हो तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ऐसी और टेस्ट आप चाहते हैं, कब चाहते हैं, कितने कितने दिनों के गैप पे इस टेस्ट को दिया जाए, ये आप ज़रूर बताइएगा। और हमारे Study shala 2.0 में आप जुड़े हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं Ashendra Patel फिर से आपसे मिलूंगा फिर से ऐसे किसी GS test में। तब तक के लिए हेल्दी रहिए, अपना ख्याल रखते रहिए, मोटिवेट बिल्कुल रहिए, बिल्कुल उम्मीद मत खोइए, हमेशा पढ़ते रहिए। देखिए अगर आप लगे रहेंगे, कहते हैं ना कछुआ धीरे धीरे चलता है, वो ये परवाह नहीं करता कि उसके बगल में खरगोश कहाँ दौड़ रहा है, क्या हो रहा है, वो धीरे धीरे चलता चलता अपनी मंजिल पहुँच जाता है। तो आपको भी मंजिल मिलेगी एक दिन, बस आप हौसला रखिए। भगवान भी उन्हीं लोगों की मदद करते हैं जिनके अंदर हौसला होता है, जिनके अंदर रिस्क लेने की क्षमता होती है। तो पढ़ते रहिए और बिना किसी चीज़ के बारे में सोचे हुए, कोई नेगेटिविटी सोचे हुए अच्छे से मेहनत करते रहिए, रिवाइज करते रहिए, टेस्ट देते रहिए और हमारे परिवार के साथ जुड़े रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले जीएस के टेस्ट में। तब तक के लिए जय हिंद।